नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पे। हमने एक सीरीज स्टार्ट की हुई है Database Management System के ऊपर, उसकी 20 क्वेश्चंस हम पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, तो जिसने नहीं सुना है तो प्लीज वो उन वीडियो को जरूर सुन ले। आज हम डिस्कस करेंगे ट्रांजैक्शंस के ऊपर, Recovery के ऊपर एंड Concurrency के ऊपर। तो सारे के सारे इन्हीं तीनों कंसेप्ट के ऊपर हम क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन जिस टाइप के एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं हम। क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पर पूछा हुआ है कि कौन सा शेड्यूल दो ट्रांजैक्शन दी हुई है और कौन सी दो शेड्यूल, देखिए S one and S two, two schedule दिए हुए हैं और इसने पूछा हुआ है कि दोनों के दोनों शेड्यूल में क्या रिलेशन पूछा हुआ है, कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबल का कंसेप्ट इसने यहाँ पर पूछा हुआ है। ठीक है, तो बहुत ही इजी है, हर तरह के एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, तो मैं क्लियर करता हूं, बहुत इजी लैंग्वेज में आपको समझाने वाला हूं। यहां पर जैसे कि शेड्यूल S1 दिया हुआ है, इसको हमेशा इस टाइप से आप डिनोट किया करो। जैसे सबसे पहले आप ये नोट किया करो कितनी ट्रांजैक्शन दी हुई है। देखिए हर ट्रांजैक्शन के आगे 1 या 2 लिखा हुआ है, R one, R one, R two, R two, W two, W one. अगर मैं एस वन की बात करूं तो नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन कितनी होगी वो डिपेंड करेगा कितने यहां पर नंबर लिखा हुआ है। हर ऑपरेशन के ऊपर आर का मतलब है रीड, डब्ल्यू का मतलब है राइट। तो दो ऑपरेशन है, दोनों ऑपरेशन के ऊपर मैक्सिमम कितनी ट्रांजैक्शन यहां पर परफॉर्म हो रही है, 1 या 2 ही लिखा हुआ है। तो यहां पर हम T1 और T2 से रिप्रेजेंट करेंगे। S1 schedule मैं यहां पर बना रहा हूं, ठीक है। तो वन बाय वन मैं लिखता हूं। फर्स्ट ट्रांजैक्शन जो परफॉर्म हो रही है R one X, R one X का मतलब क्या है, टी वन ट्रांजैक्शन परफॉर्म कर रही है read operation on data item X, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो रही है आर वन वाई, मतलब टी वन ट्रांजैक्शन ही रीड कर रहा है वाई डाटा आइटम को। तो इसके नीचे ही मैं लिख रहा हूं, इसी को जस्ट रीडिजाइन कर रहा हूं मैं, जो कि समझने में इजी रहेगा आपको। क्लियर। तो R two X, R two का मतलब है टी टू रीड कर रहा है एक्स ट्रांजेक्शन को, एक्स डाटा आइटम को, R two Y T two read कर रहा है वाई डाटा आइटम को, same W Y T two perform कर रहा है, टी वन परफॉर्म कर रहा है राइट एक्स, ठीक है। जस्ट मैंने रीराइट किया है, एस वन शेड्यूल को रीराइट करके यहां पर लिखा है। और अब मैं यहां पर समझाने वाला हूं कॉन्फ्लिक्ट का मतलब क्या होता है। देखिए कॉन्फ्लिक्ट का मतलब होता है, कॉन्फ्लिक्ट का मतलब है प्रॉब्लम, ठीक है। मगर सीरियलाइजेबल, सीरियलाइजेबल का मतलब होता है, सीरियलाइजेबल कब होता है, जब कोई भी नॉन सीरियल शेड्यूल को आप अगर एटलीस्ट वन सीरियल शेड्यूल में कन्वर्ट कर पाते हो, नॉन सीरियल शेड्यूल को किसी भी एटलीस्ट वन सीरियल शेड्यूल को कन्वर्ट कर पाते हो तो उसको बोलते हैं हम सीरियलाइजेबिलिटी। तो कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबल क्या हो जाएगा कि हम आ, कोई नॉन सीरियल शेड्यूल दिया होगा, नॉन सीरियल का मतलब है जो कि सीरियल नहीं होता, एक ट्रांजैक्शन काम कर रही है तो दूसरी ट्रांजैक्शन उसको प्रिंट कर सकती है। That is the meaning of the non serial schedule. तो नॉन सीरियल को किसी भी सीरियल शेड्यूल में हम चेंज कर पाते हैं तो उसको बोलेंगे हम कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबल। तो यहां पर हमें ट्रांजैक्शन का शेड्यूल दिया हुआ है, इसको कैसे चेंज करेंगे, वो चेंज करेंगे हम प्रीसिडेंस ग्राफ की हेल्प से। बहुत वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्रीसिडेंस ग्राफ, ठीक है। प्रीसिडेंस ग्राफ क्या होता है हमारा, इसको हम नोड्स और एजेस की फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहां पर नोड और एजेस कैसे रिप्रेजेंट होगी, जब कभी भी सेम डाटा आइटम पे, देखिए कॉन्फ्लिक्ट कब होगा, जब सेम डाटा आइटम पे काम कर रहे हो आप। सेम डाटा आइटम का मतलब है एक ही अकाउंट के ऊपर काम कर रहे हो। दूसरा, दो अलग अलग पर्सन काम कर रहे हैं, टू डिफरेंट ट्रांजेक्शन परफॉर्म हो रही है, ठीक है, टू डिफरेंट ट्रांजेक्शन परफॉर्म हो रही है। थर्ड, दो ट्रांजैक्शन सेम डाटा आइटम पे अगर परफॉर्म कर रहे हैं और उसमें एटलीस्ट एक बंदा एक ट्रांजैक्शन राइट ऑपरेशन परफॉर्म कर रही है, ठीक है। तो अगर ये तीनों कंडीशन फुलफिल है तो हम कहेंगे कि कॉन्फ्लिक्ट है। आप सिंपल सी बात समझिए, इसको आप रियल लाइफ एग्जांपल से अगर आप देखो, एक ही अकाउंट है, दो बंदे काम कर रहे हैं और एक बंदा तो उसमें चेंज करना चाह रहा है, दूसरा बंदा उसमें रीड करना चाह रहा है। तो होगा क्या कि वहां पर ऑर्डर मैटर करेगा कि रीड जो आया है वो राइट के बाद आया है, मतलब जिसने अपडेट किया उसके बाद आया है या उससे पहले आया है, या दोनों के ही दोनों अपडेट करना चाहते हो, मान लो दोनों अकाउंट में ट्रांजैक्शन परफॉर्म करना चाह रहे हो, तो इस टाइप की सिचुएशन में हम बोलते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है। तो इस शेड्यूल को हम चेंज करेंगे प्रेसिडेंस ग्राफ की हेल्प से। तो कैसे चेंज करेंगे, देखिए यहां पर एक्स और वाई दो अकाउंट है, एक्स एंड वाई। आर का मतलब है रीड, डब्ल्यू का मतलब है राइट। तो यहां पर हम प्रेसिडेंस ग्राफ बनाएंगे, दो ट्रांजेक्शन है T1 और T2 से रिप्रेजेंट करेंगे। रीड से यहां पर देखेंगे T2 X के अंदर कहीं पर राइट है, नहीं है, यहां पर रीड वाई है, तो यहां पर चेक करेंगे कहीं पर राइट है। देखिए यहां पर ये वाला ऑपरेशन सेम डाटा आइटम पे काम कर रहे हैं, दो ट्रांजैक्शन काम कर रही है और एक ट्रांजैक्शन इसमें राइट ऑपरेशन कर रही है, तो कॉन्फ्लिक्ट होगा, कॉन्फ्लिक्ट होगा तो एज आ जाएगी। सिंपल T1 से T2 की तरफ एज आएगी। जो पहले ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है वहां से स्टार्ट करेंगे और दूसरी तरफ मूव करेंगे हम, ठीक है। इसी तरह से यहां पर देखिए रीड एक्स है, तो हम चेक करेंगे इसके बाद, इसके बाद यहां पर कहीं पर राइट है T1 transaction में, बिल्कुल है, यहां पर आप देख सकते हो राइट है, तो कॉन्फ्लिक्ट होगा, कॉन्फ्लिक्ट होगा तो एज आएगी, ठीक है। तो यहां पर सिंपल सी प्रॉपर्टी होती है कि अगर प्रेसिडेंस ग्राफ में साइकिल है, if cycle देखिए सिंपल सा है, if cycle then no conflict serializable. अगर नो साइकिल, साइकिल नहीं है तो कॉन्फ्लिक्ट होगा। सिंपल सी बात है, उल्टा है बिल्कुल। साइकिल है तो कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा, साइकिल नहीं है तो कॉन्फ्लिक्ट होगा। तो यहां पर साइकिल जनरेट है तो इसको हम कहेंगे कि that is not a conflict serializable. तो S1 जो है वो कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा। तो अभी तक हमें यह पता चला S1 is not conflict. Clear, ये हमें क्लियर हो गया, ठीक है। इसी तरह से हम S2 शेड्यूल को देखेंगे, S2 शेड्यूल को भी रिप्रेजेंट करेंगे ऐसे ही T1 और T2। सिंपल इसी को मैं रीड्रॉ कर रहा हूं। R1x मतलब पहले R perform, uh, T1 परफॉर्म कर रहा है, फिर R2x, क्लियर, फिर R2y, this one, W2y, WY, ठीक है, R1y, W1y, RY and WY। तो इस टाइप से हम रिप्रेजेंट किया है मैंने पूरे शेड्यूल को यहां पर रिप्रेजेंट करके। अब उसके बाद हमें ये देखना है कि ये कॉन्फ्लिक्ट है या नहीं है, तो उसको चेक करेंगे हम सिंपल। क्लियर। तो कैसे चेक करेंगे, वही प्रेसिडेंस ग्राफ बनाएंगे T1 और T2। अब यहां देखेंगे रीड एक्स है, यहां पर राइट है, एक्स, एक्स की फॉर्म में नहीं है। रीड एक्स है, यहां पर राइट देखेंगे नहीं है। रीड वाई है तो यहां पर देखेंगे राइट है, बिल्कुल है। ये वाला हमारा ड्रॉ हो रहा है, तो रीड से राइट मतलब T2 से T1 की तरफ परफॉर्म करेंगे। राइट है, यहां पर राइट है, ये ऑलरेडी एज है तो बार बार हम रिप्रेजेंट नहीं करेंगे। रीड के बाद यहां पर T2 के अंदर राइट होना चाहिए, कोई भी नहीं है। तो यहां पर देख सकते हो साइकिल है, अगर साइकिल नहीं है तो कॉन्फ्लिक्ट होगा। तो हम कह सकते हैं कि जो ये S2 शेड्यूल है वो कॉन्फ्लिक्ट है, कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबल है, और S1 जो है वो नॉट कॉन्फ्लिक्ट है। क्लियर। तो ऑप्शन में आप देख सकते हो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा इसका, C option is the correct. S1 is not conflict and S2 is conflict. So इस टाइप का क्वेश्चन जरूर एग्जाम में आता है, तो जरूर आपको ये समझना है, नहीं समझ में आया दोबारा इस वीडियो को जरूर सुनना। नेक्स्ट क्वेश्चन है विच ऑफ द फॉलोइंग, यहां पर, uh, 22, that is the second question for this video, which of the following scenario may lead to irrecoverable. देखिए इरिकवरेबल का मतलब है जिसको हम रिकवर नहीं कर सकते। तो इरिकवरेबल एरर कब आएगा, तो मैं आपको समझा देता हूं। इरिकवरेबल कब आता है, जब एक ट्रांजैक्शन ने काम किया, एक ट्रांजैक्शन ने काम किया और यहां पर काम करते करते ये रीड एक्स किया, फिर राइट एक्स किया, राइट एक्स करने के बाद कमिट नहीं किया, दूसरी ट्रांजैक्शन ने रीड कर लिया एक्स को, ठीक है। इसने जो राइट किया था इसने रीड कर लिया, उसके बाद यहां पर रोल बैक हो गया, रोल बैक हो गया, ठीक है, रोल बैक होने से क्या हुआ, रोल बैक होने से क्या हुआ कि जो पहले इंफॉर्मेशन थी वही वापस इंफॉर्मेशन सेव हो गई। मगर इसने तो कौन सी इंफॉर्मेशन रीड की होगी, इसने वो इंफॉर्मेशन रीड की होगी जो इसने राइट किया था। मान लीजिए एक्स के अंदर हंड्रेड रुपीज थे, इसने राइट किया और एक्स के अंदर इसने हंड्रेड को वन वन जीरो कर दिया। ठीक है, तो यहां पर वन वन जीरो थी एक्स की वैल्यू, तो टी टू ने क्या वैल्यू रीड की, वन वन जीरो, तो इसने रीड की वन वन जीरो, मगर इसने इसके बाद रोल बैक कर दिया। रोल बैक करने से हुआ क्या, वापस वन वन जीरो जो है डाटाबेस में क्या वैल्यू आ गई, हंड्रेड। तो एक्चुअल में राइट वैल्यू क्या है, हंड्रेड, मगर इसने रीड कर लिया वन वन जीरो। ये क्यों हुआ, ये क्यों प्रॉब्लम आई, क्योंकि यहां पर कमिट नहीं हुआ था। अगर यहां कमिट हो जाता, कमिट होने के बाद ये रोल बैक भी करेगा तो ये कमिट तक ही जाएगा, उससे पहले का काम सेव हो जाएगा। ठीक है, तो कमिट ना होने से इसके अंदर इरिकवरेबल, इस शेड्यूल को बोलते हैं इरिकवरेबल शेड्यूल। तो ये वाला जो ऑप्शन है वो आप देख सकते हो, एक ट्रांजैक्शन रीड कर रही है डाटा आइटम, ये वाली ट्रांजैक्शन रीड कर रही है data item after return by the uncommitted transaction. इसने रिटर्न किया मगर इसने कमिट नहीं किया, अनकमिटेड ट्रांजैक्शन थी उसकी वैल्यू दूसरी ट्रांजैक्शन ने रीड कर ली। तो राइट आंसर हो जाएगा इरिकवरेबल शेड्यूल का क्या होगा, D. D is the right answer for this question. Hopefully आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। इस क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि सीरियल शेड्यूल कौन सा होगा। यहां पर यह पूछा हुआ है कि कौन सा शेड्यूल हमारा करेक्ट सीरियलाइजेबल शेड्यूल है, सीरियलाइजेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो देखिए यहां पर तीन ट्रांजैक्शन दी हुई है। देखिए आपको ये कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएगा कि जब मोर देन टू ट्रांजैक्शन आ जाए तो क्या, कैसे हम रिप्रेजेंट करेंगे। तो देखिए इसको समझने के लिए सीरियलाइजेशन का मतलब है कि जहां पर कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, कॉन्फ्लिक्ट नहीं है सीरियलाइजेशन, यहां पर हम स्वैपिंग करेंगे। कॉन्फ्लिक्ट अगर नहीं है, ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट नहीं है तो हम कहेंगे कि स्वैपिंग पॉसिबल है। Not conflict between the transaction, then you can say swapping possible है। स्वैपिंग का मतलब है एक ट्रांजैक्शन, एक इंस्ट्रक्शन को ऊपर ले जा सकते हो, एक इंस्ट्रक्शन को नीचे ले जा सकते हो, दोनों को स्वैप कर सकते हो, पोजीशन को स्वैप कर सकते हो। ठीक है, अगर कॉन्फ्लिक्ट है दो ट्रांजैक्शन के बीच में तो देयर इज नो स्वैपिंग। बिल्कुल उल्टा है, जैसे साइकिल और वो कॉन्फ्लिक्ट का था, इसी तरह से यहां पर भी है। कॉन्फ्लिक्ट अगर है तो स्वैपिंग नहीं होगी। ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट नहीं है तो स्वैपिंग हो सकती है। तो यहां पर देखिए आपको जो दिया हुआ है सीरियलाइजेशन, सीरियलाइजेशन में हमें चेक क्या करेंगे। देखिए यहां पर रीड एक्स है, तो हम देखेंगे किसी ट्रांजैक्शन में राइट एक्स है, तो देखिए यहां पर राइट एक्स रिप्रेजेंट हो रहा है। तो अगर इस टाइप की सिचुएशन है तो हम ये कह सकते हैं कि T1 पहले एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद ही T3 execute होगा, because of the this operation. Read X के बाद क्या दिया हुआ है, राइट एक्स। रीड अगर कहीं पर है तो उसके बाद हम ये चेक करेंगे, इसके बाद, इसके बाद हम चेक करेंगे कि राइट एक्स कहीं पर है किसी भी ट्रांजेक्शन में। तो हमें दिखा T3 के अंदर राइट एक्स है, तो T1 के बाद क्या आ जाएगा, T3 definitely ये होगा, क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है यहाँ पर। कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन यही है, दो ट्रांजेक्शन एक ही अकाउंट के ऊपर और उनमें से एक ट्रांजेक्शन राइट कर रहा है तो वो कॉन्फ्लिक्ट होगा। कॉन्फ्लिक्ट है तो स्वैपिंग नहीं होगी, स्वैपिंग नहीं होगी इसका मतलब क्या है कि T1 पहले एग्जीक्यूट होगा T3 से, ठीक है। तो T1 पहले हुआ फिर T3 execute होगा, ये समझ में आ गया बिल्कुल। उसके बाद यहां देख सकते हैं हम रीड वाई है, तो इसके बाद देखेंगे राइट वाई कहीं पर है T3 और T1 में से। देखिए यहां पर भी राइट नहीं है, राइट वाई, और यहां पर भी राइट नहीं है, तो that means that is okay. यहां पर रीड है, रीड वाई, तो हम देखेंगे T3 के बाद कहीं पर राइट है T2 और T1 के अंदर राइट वाई बिल्कुल यहां पर है, इसके बाद ही। तो T3 के बाद कौन सा एग्जीक्यूट होगा, T2 execute होगा। बात समझ में आ रही है? हमने रीड को देखा, रीड के कॉरस्पॉन्डिंग राइट को देख रहे हैं हम। यहां पर रीड है, रीड के बाद यहां क्या दिया हुआ है, राइट दिया हुआ है, तो कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है तो स्वैपिंग नहीं हो सकती। इसका मतलब क्या कि T3 पहले एग्जीक्यूट होगा फिर T2 execute होगा। हमें सीरियल ऑर्डर फाइंड आउट करना है कि कौन सा हम किस टाइप से सीरियलाइजेशन में इस ऑर्डर को एग्जीक्यूट करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आप देख रहे हो T1 के बाद हमने देखा T3 execute होगा और यहां पर हम देख रहे हैं T3 के बाद T2 execute होगा, ठीक है। अब यहां देखिए, यहां पर आप देख सकते हो राइट एक्स और राइट एक्स, यहां भी कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है क्योंकि at least one transaction write perform करेगी on the same data item and that will perform by the two transaction. तो यहां पर दो ट्रांजेक्शन परफॉर्म हो रही है, सेम डाटा आइटम पे हो रही है और at least one transaction write operation perform कर रही है। तो T1 के बाद T3 ये हम ऑलरेडी लिखे हुए हैं, ठीक है। अब यहां पर भी आप देख सकते हो कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, तो T1 के बाद क्या आना चाहिए, T3 आना चाहिए। तो हमने सारी चीज यहां पर लिख ली है अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन। तो आप इसमें कंक्लूजन निकालो, तीनों का रिलेशन फाइंड आउट करो। तो यहां पर अगर मैं देखूं T1 implies T3 है और T3 implies क्या है, T2। तो T1 के बाद T3 होगा और T3 के बाद T2 होगा। ये क्लियर है? इन दोनों से तो कंक्लूजन ये आ गया। बात समझ में आ रही है? अब हम देखेंगे तीसरी ट्रांजैक्शन, तीसरा स्टेप T1 implies T3। तो यहां पर भी आप देख रहे हो T1 implies T3 already है, तो ये भी कवर्ड है। तो मैं ये कह सकता हूं ये ऑर्डर हमारा एक्चुअल ऑर्डर आएगा, T1 के बाद T3, T3 के बाद T2। तो ये सीरियलाइजेशन ऑर्डर होगा। तो राइट आंसर है इसका A, that is the right answer for this question. Next question है हमारा, Twenty fourth, that is the fourth question for this video. यहां पर पूछा हुआ है consider the following transaction involving two bank account. दो अकाउंट दे रखे हैं एक्स एंड वाई। पहले रीड किया एक्स ने, उसमें से 50 लेस किया, मान लीजिए एक्स की वैल्यू थी 1000, ठीक है, और वाई की वैल्यू थी 2000। क्लियर? तो एक्स में इसने वैल्यू को रीड किया, रीड करने के बाद 1000 को इसने क्या कर दिया 950 और राइट कर दिया। राइट करने का मतलब है डाटाबेस में सेव हो गया। क्लियर? अब x की वैल्यू क्या हो गई है 950। उसके बाद रीड y, y की वैल्यू को रीड किया, y में क्या कर दिया इसने फिफ्टी इंक्रीज कर दिया, तो 2050 की जगह क्या हो जाएगा, 200 की जगह 2050 हो जाएगा राइट वाई। तो दैट मीन्स ये वैल्यू और ये वैल्यू दोनों की दोनों हमारी कहां पर सेव हो चुकी है, डाटाबेस में। क्लियर? अब ये कहता है situation constraint that sum of account X and Y, दोनों का जो सम है रिमेन कांस्टेंट इज दैट, दोनों का जो सम है इसका अगर मैं वैल्यू का सम करूं x plus y after execution 3000 आ रहा है, 950 प्लस 2050, और बिफोर एग्जीक्यूशन भी दोनों का सम 1000 प्लस 2000 दैट इज 3000 था। तो दोनों का सम में कोई भी चेंजेस नहीं हो रहा बिफोर एंड आफ्टर। तो इस सिचुएशन को क्या बोलते हैं, कंसिस्टेंसी। ठीक है, कंसिस्टेंसी क्या होती है कि before and after sum of the two accounts that the value will be constant. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा fifth question for this video, that is the, यहां पर एक रिलेशन दिया हुआ है, दो रिलेशन दिए हुए हैं, एम्प्लॉय एंड डिपार्टमेंट। इसमें यह पूछा हुआ है कौन सी क्वेरी को हम एक्सप्रेस नहीं कर सकते हैं किसके अंदर, रिलेशनल अलजेब्रा ऑपरेशन के अंदर। तो मैं यहां पर आपको क्लियर कर देता हूं, रिलेशन अलजेब्रा ऑपरेशन ये दिए हुए हैं, these operation are the basic relation algebra operation. Basic क्यों है, क्योंकि देखिए ये यूनियन है, डिफरेंस है, Cartesian product, projection, selection and rename, ये छह ऑपरेशन बेसिक ऑपरेशन है। और एडवांस ऑपरेशन आते हैं हमारे, एडवांस ऑपरेशन होते हैं जैसे कि इंटरसेक्शन, ठीक है, natural join, these are the advance operation. तो advance operation with the help of these operation हम जनरेट कर सकते हैं। क्वेश्चन में क्या है कि कौन सा इनके हेल्प से, रिलेशनल अलजेब्रा की हेल्प से हम एक्सप्रेस नहीं कर सकते। टेबल हमें दो दी हुई है, तो देखिए डिपार्टमेंट एड्रेस को हम निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं with the help of selection and projection. Employee whose name is same as the their department name, ये भी हम ज्वाइन की हेल्प से लगा सकते हैं।
All employ of a given department, ये भी हम फाइंड आउट कर सकते हैं, all employ of a given department, मगर sum of all employ salary ये हम फाइंड आउट नहीं कर सकते with the help of these operation, क्योंकि एग्रीगेट फंक्शन, सम का मतलब क्या है, एग्रीगेट फंक्शन। एग्रीगेट फंक्शन जो भी होते हैं हमारे average, sum, count, mean, max, these are the five basic aggregate option, uh, aggregate operations जो कि हम यूज करते थे सीक्वल के अंदर, मगर रिलेशनल अलजेब्रा में ये यूज नहीं हो पाते। तो इसने कहा है कि कौन सा एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका C. C is the right answer for this question. Next question है हमारा 26 for this video, uh, for this video is sixth question, which of the following is not a state in the transaction. देखिए ट्रांजैक्शन की बात कर रहे हैं हम, तो ट्रांजैक्शन में अलग-अलग स्टेट्स होती है। पहली स्टेट होती है एक्टिव स्टेट, एक्टिव के बाद होती है हमारी पार्शियली कमिटेड, पार्शियली कमिटेड, ठीक है, और उसके बाद होती है कमिटेड। क्लियर? पार्शियली कमिट के बाद हमारा फेल हो सकता है, जिसको हम बोलते हैं अबोर्ट। अबोर्ट के बाद यहां पर फेल आ जाता है, ठीक है। तो इस टाइप से जो सिचुएशन होती है आ, इसको बोलते हैं दीज आर द स्टेट्स। तो पार्शियली कमिट भी हमारी होती है, अबोर्ट भी होती है हमारी, और एक्टिव भी होती है, मगर टर्मिनेटेड कोई भी स्टेट नहीं होती। तो इसने पूछा है कि कौन सी स्टेट हमारी नहीं होती है ट्रांजैक्शन के अंदर, तो राइट आंसर आ जाएगा टर्मिनेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है seventh question for this video, that is the deadlock. देखिए डेडलॉक भी हमारा कंसेप्ट आता है किसके अंदर, Concurrency के अंदर, Recovery के अंदर एंड ट्रांजैक्शन के अंदर हम यूज करते हैं। तो ये कहता है कि डेडलॉक एग्जिस्ट करता है सिस्टम के अंदर, कब एग्जिस्ट करेगा, if and only wait for graph. तो मैं थोड़ा सा आपको आइडिया बता देता हूं। वेट फॉर ग्राफ, हम वेट फॉर ग्राफ में सिर्फ और सिर्फ ट्रांजैक्शन लिखते हैं। तो यहां पर मैं लिख रहा हूं T one, that is the T one and this one is the T two, T one, T two and T three. मान लीजिए तीन ट्रांजैक्शन है, तो तीनों ट्रांजैक्शन के अंदर हम एजेस को ड्रॉ करेंगे। जैसे कि मैंने लिखा T one to T two, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि यहां पर रिसोर्सेज को नहीं लिखते हम। इसका मतलब यह है कि T one is requesting for the resource and that resource is held by the T two, ठीक है। तो वेट फॉर ग्राफ में, वेट फॉर ग्राफ में हम रिसोर्सेज को नहीं लिखेंगे, मगर उसका मीनिंग जरूर होगा। यहां पर T1 उस रिसोर्स की रिक्वेस्ट कर रहा है जो रिसोर्स T2 के पास है। ऐसे ही T2 to T3 अगर मैंने लिखा तो T2 कोई रिसोर्स की रिक्वेस्ट कर रहा है जो कि T3 के पास है। T3 रिक्वेस्ट कर रहा है T1, T1 के पास जो रिसोर्स है उसकी रिक्वेस्ट कर रहा है T3। तो ये जो जनरेट हो रहा है, अगर यहां पर wait for graph, wait for graph के अंदर रिसोर्सेज नहीं लिखते, सिर्फ और सिर्फ ट्रांजैक्शन आती है, एजिज आती है, ठीक है। तो यहां पर एजिज जो ड्रॉ कर रहा है, ये जो जनरेट कर रहा है, अगर साइकिल जनरेट हो जाती है तो हम कहेंगे कि डेडलॉक है।
If there is a cycle in the wait for graph then definitely deadlock will be exist. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा साइकिल। वेट फॉर ग्राफ में अगर साइकिल है तो डेफिनेटली डेडलॉक एग्जिस्ट करेगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा टाइम स्टैम्प ऑर्डरिंग प्रोटोकॉल हम यूज करते हैं, तो उसके ऊपर क्वेश्चन आया है कि dash denotes the large time stamp of any transaction that execute write queue successfully. देखिए राइट क्यू सक्सेसफुली लिखा हुआ है इसमें। राइट क्यू कब हम एग्जीक्यूट करेंगे? जब W टाइम स्टैम्प किसी डाटा आइटम की किसी ट्रांजैक्शन के लिए हाईएस्ट होगी, लार्जेस्ट होगी, तभी वो फाइनली एग्जीक्यूट होगा। ये कुछ रूल्स होते हैं हमारे टाइम स्टैम्प ऑर्डरिंग प्रोटोकॉल के अंदर, तो उन्हीं रूल के अकॉर्डिंग यहाँ पर W टाइम स्टैम्प होता है, R टाइम स्टैम्प होता है। W का मतलब है राइट टाइम स्टैम्प जिसकी ज्यादा होगी उसको एग्जीक्यूट कराएँगे सक्सेसफुली। R का मतलब है रीड की अगर ज्यादा होगी तो रीड को सबसे पहले एग्जीक्यूट कराएँगे रादर देन राइट। ठीक है, तो इस टाइप से टाइम स्टैम्प ऑर्डरिंग प्रोटोकॉल है, उसको आप थोड़ा सा देख लेना। यहाँ पर W time stamp right answer आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ninth question for this video, which kind of failure loses its data in head crash और failure during a transaction operation. अगर हमारा हेड क्रैश या फेलियर हो जाता है तो उस टाइप के फेलियर को हम ट्रांजैक्शन ऑपरेशन जब चल रहे हैं तो उस टाइप के जो फेलियर है उसको कौन सा फेलियर नाम देंगे, तो उसको बोलते हैं हम डिस्क फेलियर। क्यों? क्योंकि देखिए हेड क्रैश हुआ, हेड क्रैश का मतलब है हेड जो होता है वो हमेशा डिस्क के अंदर होता है। ठीक है, तो हेड क्रैश होने से जो लॉसेस हुआ ड्यूरिंग द ट्रांजैक्शन ऑपरेशन, तो उस काइंड फेलियर को हम क्या बोलते हैं, डिस्क फेलियर। ट्रांजैक्शन फेलियर कब होगा? जब आ, मान लीजिए बैंक की काम कर रहे हो आप, ट्रांजैक्शन फेल हो गया। सिस्टम क्रैश कब होगा? जब हम पूरा का पूरा you can say system crash हो गया, कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम आ गई या किस टाइप की, ठीक है, तो सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम आ गई, तो उसको बोलेंगे हम सिस्टम क्रैश। क्लियर? जो बिल्कुल ही क्रैश हो गया, रिकवर नहीं कर पा रहे हैं। तो डिस्क फेलियर को हम रिकवर कर सकते हैं कैसे? कोई दूसरी डिस्क ले लो आप, जिसका बैकअप रखो आप अपने पास, डीवीडी रख सकते हो, तो इस टाइप से आप रिकवरी लगा सकते हो डिस्क फेलियर को। ठीक है, last question for this video, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन है हमारा चेक पॉइंट के ऊपर। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन आपको लेंदी दिख रहा होगा, मगर बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है ये चेक पॉइंट। चेक पॉइंट को कैसे हम अप्लाई करेंगे, तो देखिए चेक पॉइंट प्रोटोकॉल यहाँ पर यूज किया हुआ है। मैं थोड़ा सा आपको आइडिया बता देता हूं। यहाँ पर स्टार्ट की हुई है कोई ट्रांजेक्शन, ये राइट कर रहा है, टी फोर ट्रांजेक्शन राइट कर रहा है किस डाटा आइटम के ऊपर, वाई के ऊपर। ये ओल्ड वैल्यू थी और ये न्यू वैल्यू है। ठीक है, तो इस टाइप से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं इस ट्रांजेक्शन को। दूसरी ट्रांजेक्शन स्टार्ट कर दी इसने, कमिट किया टी फोर को, फिर राइट किया, फिर चेक पॉइंट लगा दिया। देखिए चेक पॉइंट कब लगा है, मेन पॉइंट है चेक पॉइंट। चेक पॉइंट याद रखना, चेक पॉइंट यहां पर लगा हुआ है। उसके बाद आ, कोई तीसरी ट्रांजैक्शन स्टार्ट की, T1 और T4 start हो चुकी थी, T2 start हुई, राइट हुआ, कमिट कर दिया T2 को, फिर स्टार्ट हुआ फोर्थ ट्रांजैक्शन T3 नाम से, फिर राइट कर दिया। अब ये कह रहा है इसके बाद, इसके बाद ये कहा इसने सिस्टम क्रैश हैपन नाउ, इसके बाद सिस्टम क्रैश हो जाता है। The system try to recover using both undo and redo operation. Crash होने के बाद हम रिकवर करना चाहते हैं कि जो हमारा डाटा है, जो हमारी वैल्यू थी वो कंसिस्टेंट रहे, तो उसको करने के लिए हमारे पास दो ऑपरेशन होते हैं, एक अंडू होता है, एक रीडू होता है। अब ये कैसे परफॉर्म होगा वो देखेंगे हम। तो इसने क्वेश्चन किया कि what are the contents of undo list and redo list. Redo list में एंड अंडू लिस्ट में कौन-कौन से कंटेंट आएँगे, मतलब, आ, उसमें किस टाइप से हम ट्रांजेक्शन रखेंगे। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए चारों। इसको समझने से पहले मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन यहाँ पर मैंने लिखी हुई है जो कि क्लियर हो जाए आपको। अगर चेक पॉइंट से पहले, चेक पॉइंट से पहले कोई चीज कमिट हो चुकी है उसको तो हम इग्नोर कर देंगे, उसको ना तो रीडू करेंगे और ना ही अंडू करेंगे, क्योंकि चेक पॉइंट का मतलब ही यही है कि उससे पहले जो भी काम हो चुका है वो डाटाबेस में चेंज हो गया। डाटाबेस में चेंज हो गया तो then we don't require any type of redo and undo operation. ठीक है, अब यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है the transaction that commit before check point, check point से पहले अगर कोई ट्रांजैक्शन कमिट कर चुका है तो उसको हम इग्नोर कर देंगे, as updation are retain in the database, क्योंकि डाटाबेस के अंदर सारी की सारी अपडेशन हो चुकी है। अब बात आती है चेक पॉइंट के बाद फेलियर हुआ। देखिए यहाँ पर एक चेक पॉइंट था, इसके बाद फेलियर हो गया, तो ये कहता है कि वहाँ पर हमें अंडू और रीडू की रिक्वायरमेंट होगी। तो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, यहाँ पर स्टार्ट हुआ और ये कमिट हो गया, ठीक है, T2 स्टार्ट यहाँ हुआ, कमिट हो गया। तो चेक पॉइंट के बाद अगर कोई कमिट हो गया तो उसमें तो हमें रीडू करना पड़ेगा। चेक पॉइंट के बाद अगर कोई कमिट हो गया है तो उसमें रीडू करना पड़ेगा, और बाकी जितने भी हैं जिसमें कमिट नहीं हुआ है, स्टार्ट हुआ है, राइट हुआ है, स्टार्ट हुआ है, सब कुछ हुआ है मगर कमिट नहीं हुआ, तो उसके अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, अंडू करना पड़ेगा। तो यही चीज मैंने यहाँ पर लिखी हुई है। देखिए अगर रीडू कब रिक्वायरमेंट होगी, रीडू की रिक्वायरमेंट होगी transaction that committed after check point, transaction ने कमिट कर दिया है आफ्टर चेक पॉइंट तो हमें रीडू की रिक्वायरमेंट होगी। Transaction that not committed after check point, check point के बाद अगर कमिट नहीं हुआ है तो उसमें हमें अंडू की रिक्वायरमेंट होगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पर आ, ये वाला चेक पॉइंट से पहले कमिट कर चुका था, तो ये तो हम इग्नोर कर देंगे। इग्नोर का मतलब समझ रहे हो कि यहाँ पर हमें T4 की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ना ही अंडू करना ना ही रीडू करना है। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पर बाकी तीन ट्रांजैक्शन है T1, T2 और T3। तो T2 जो है वो स्टार्ट हो गया और कमिट हो गया, आफ्टर चेक पॉइंट कमिट हो गया है T2। तो T2 तो हमें क्या करना पड़ेगा, T2 तो हमें रीडू करना पड़ेगा, ठीक है। अब T3 स्टार्ट तो हुआ है मगर कमिट नहीं हुआ, T1 भी स्टार्ट हुआ था मगर कमिट कहीं पर भी नहीं हुआ। तो T1 और T3, T1 और T3 हमें क्या करना पड़ेगा, अंडू। तो आप देख सकते हो अंडू हमें T3 और T1 ए ऑप्शन में दिया हुआ है, रीडू क्या दिया हुआ है T2। तो राइट आंसर है इसका A, A is the right answer. ये मैंने एक्सप्लेनेशन में यहां भी लिखा हुआ है कि अंडू T3 और T1 को करना पड़ेगा, रीडू जो है वो T2 को करना पड़ेगा, बिकॉज ऑफ द जहां पर कमिट आ गया आफ्टर चेक पॉइंट उसको रीडू करना पड़ेगा, कमिट नहीं आया तो अंडू करना पड़ेगा। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा, बहुत अच्छे से मैंने बहुत इजी लैंग्वेज में क्लियर किया है। प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। Thank you, thanks to all.